नमस्कार, मैं हूं सागर कुमार, Bharat Live देख रहे हैं आप। देखिए, इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक को लेकर सुगबुगाहट तो काफी दिनों से थी, लेकिन इस बैठक के समाप्त होने के बाद चर्चाएं Bihar से लेकर बेंगलोर तक, दिल्ली से लेकर बंगाल तक होने लगी। इस बैठक का असर इतना ज्यादा हुआ कि तमाम जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, तमाम जो गठबंधन के नेता हैं, वो आपस में बात विवाद करने लगे, चर्चाएं चलने लगी। इसी बीच एक बड़ी खबर निकलकर सामने आती है। माननीय मुख्यमंत्री, Bihar के मुखिया नीतीश कुमार को इस जो बैठक हुई है उसमें कुछ भी नहीं मिलता। बड़े-बड़े वादे, बड़े-बड़े पोस्टर से नीतीश कुमार को, जो नीतीश कुमार के पार्टी के नेता थे, जदयू के तमाम जो बड़े नेता थे, वो बयानबाजियां कर रहे थे। बड़े-बड़े पोस्टर पटना में लगाए गए, जदयू कार्यालय के बाहर कई पोस्टर लगाए गए, जिसमें कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को पीएम मटेरियल बताने की बात कही गई। और कई Bihar के यहाँ तक पत्रकारों ने भी यह मान लिया था कि नीतीश कुमार उस बैठक में संयोजक बनाए जा सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। उल्टे नीतीश कुमार के जगह एक नया नाम, एक दलित चेहरा खड़गे का निकलकर सामने आता है। ममता बनर्जी ने उनके चेहरे को आगे रखा और कई लोगों ने उनके नाम पर सहमति भी भरी। वहीं नीतीश कुमार के साथ गए लालू प्रसाद यादव ने इसका विरोध तक नहीं किया और माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नाम को आगे रखने की तो बात ही नहीं चली। खैर, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया साझा, जिसमें मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रेस को संबोधित किया, उस दौरान नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से नदारत रहे। कयास लगाए जा रहे हैं कि नीतीश कुमार काफी ज्यादा नाराज हैं, गुस्से में हैं। हालांकि लालू प्रसाद यादव भी गुस्सा दिखा रहे हैं, अब वो सही मायने में गुस्से में हैं या फिर गुस्सा होने की एक्टिंग कर रहे हैं, ये तो वही जाने। फिलहाल एक बड़ी खबर दिल्ली से निकलकर सामने आ रही है। दिल्ली में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने सांसदों के साथ मीटिंग करने थे। सभी जो सांसद हैं उनके, उन सांसदों को बुलाया गया, उन सांसदों के साथ नीतीश कुमार ने मीटिंग किया। लेकिन तीन ऐसे सांसद जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बुलावे को ठेंगा दिखा दिया, साफ-साफ नीतीश कुमार को बता दिया कि हम आपके किसी बुलावे पर नहीं आने वाले हैं। हमें विश्वस्त सूत्रों से यह जानकारी मिली है कि जो बैठक हुई है दिल्ली में, नीतीश कुमार जी उस बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे, पार्टी के जो अध्यक्ष हैं ललन सिंह, वो भी उस मीटिंग में थे। लेकिन जो तीन सांसदों की बात हम बताने जा रहे हैं, वो तीन सांसद उस मीटिंग में नहीं पहुंचे थे। सबसे पहले नंबर पे जो सांसद हैं, जो कि पूरा Bihar जानता है, सुनील कुमार पिंटू, सीतामढ़ी से सांसद है और लगातार ये वो नीतीश कुमार हालांकि नीतीश कुमार का खुलकर विरोध नहीं करते हैं, लेकिन जातिगत जनगणना के बाद से ही उनके जो सुर थे वो बदल गए और लगातार ये कयास लगाए जा रहे थे। मैंने ही इंटरव्यू किया था देवेश चंद्र ठाकुर जो है अब सीतामढ़ी से चुनाव लड़ सकते हैं लोकसभा का, और इसलिए लगता है कि सुनील कुमार पिंटू बीजेपी खेमे से जाएंगे। इस वजह से उन्होंने नीतीश कुमार के जो बैठक है उसका उसमें वो नहीं गए हैं। दूसरे नंबर पे नीतीश कुमार के गृह जिले, नीतीश कुमार का जो गृह जिला है वहां से वो सांसद हैं नालंदा से कौशलेंद्र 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 कुमार। उनको भी लगता है कि शायद नीतीश कुमार अगर नालंदा से खुद लोकसभा का चुनाव लड़ते हैं तो शायद उनका जो टिकट है वो कट सकता है, और इसी वजह से कौशलेंद्र कुमार भी बागी मोड में हैं। हम आपको बताते चलें कि कुछ दिन पहले नीतीश कुमार जब दिल्ली पहुंचे थे और अपने सांसदों का बैठक करना चाहते थे, मिलना चाहते थे, तो नौ सांसद, हमारे संपादक बराबर आपको ये बताते रहते हैं, पिछले कई खबरों में उन्होंने बताया है कि नौ सांसदों ने उनका फोन तक रिसीव नहीं किया था। अब पार्टी में जो टूट की खबरें निकलकर सामने आ रही है, जदयू की जो स्थिति होने वाली है उस पर भी जो बीजेपी के लोग हैं, इंडिया गठबंधन, एनडीए गठबंधन के लोग हैं, वो तरह तरह की बातें कर रहे हैं। इस बीच हम आपको लास्ट जो तीसरा नाम है, जो तीसरे जो लोकसभा के सदस्य हैं, सांसद है जदयू कोटे से, वो भी उस बैठक में, नीतीश कुमार की बैठक में नहीं शामिल हुए। उनका नाम है महाबली, महाबली जी जो काराकाट के सांसद हैं महाबली, वो भी उस बैठक में नहीं जाते हैं। काराकाट से उपेंद्र कुशवाहा चुनाव लड़ते हैं, हालांकि पिछले चुनाव में वहां से हार गए थे, लेकिन चर्चाएं यह भी हैं कि अगर नीतीश कुमार थर्ड फ्रंट की ओर जाते हैं, जैसा कि बराबर बाबा और हमारे जो संपादक हैं नमन मिश्रा सर, वो बार बार बता रहे हैं कि नीतीश कुमार थर्ड फ्रंट की तरफ जा सकते हैं, तो थर्ड फ्रंट बनेगा तो उपेंद्र कुशवाहा अगर नीतीश कुमार के साथ आते हैं तब उपेंद्र कुशवाहा को काराकाट सीट से चुनाव लड़ाए जाने के कारण काराकाट सीट भी जो है वो वैकेंट हो सकता है और जो महाबली हैं उनको टिकट नहीं मिल सकता है। इस वजह से महाबली भी बागी तेवर में है और नीतीश कुमार के जो सांसदों की मीटिंग बुलाई गई है उस बैठक में, उस मीटिंग में ये तीन सांसदों नहीं पहुंचते हैं। पूरी तरह से खुली चुनौती, पूरा विद्रोह कर दिया है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देखते रहिए Bharat Live. बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।